आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से केजे ग्लासिस के यूटूब चैनल पे थमनेल आपने विल्कुल सही पड़ा अगर आपने आई टी सी नहीं भी लिया है तब भी सेक्शन 74 में आपको नोटीस आ सकता है अरे सर क्या कह रहे हो क्या मजाग कर रहे हो अरे नी कर दिया है जरा इस केस्व 수 और बताना यह मजाग है या क्या है जी सटी में क्या है कोश्चन में वह यक्씬 ईसटी में रजिस्ट्रे क्atives ण ढीलर है कंपोजिशन डीलर के टाइम डारे है वेक्ति मिलनी रहा ठीक है ना उसका रेजिस्टेशन के एंसील हो गया नोन एक्जिस्टेंट हो गया लेकिन कब ट्रांजेक्शन के बाद लेकिन यह कंपोजिशन डीलर की बस उससे गलती यह थी कि उसने उससे माल परचेज कर लिया आप सब लोगों को पता है कंपोजिशन लेकिन डिपार्टमेंट ने इस कंपोजिशन डीलर को नोटिस भेज दिया दो लाग रुपे की पैनल्टी का कि भाई साव आपने परचेज करी थी और यह वेक्ति भाग गया तो आप क्या करो आप हमें टेक्स पे गरो अरे बाई सेक्शन 74 का नोटिस इसू करने से पहले आप सेक्शन 74 को पढ़ो तो सही सेक्शन 74 में क्या लिखा हुआ है कि अगर किसी वेक्ति ने टेक्स पेड नहीं करा किसी वेक्ति ने ITC अवेल्ड कर लिया दीगे ना जान बूच कर फ्रोड से तभी तो करोगे तो यह कंपोजिशन डीलर है विचारा इसने तो इसने तो ITC लिए नहीं तो सेक्शन 74 क्यों लगा रहे हो और मजे की बात देखो सेक्शन 74 लगा भी दिया कमर्शल टेक्स ओफिसर सर्धना मेरट वालों ने ठीक है ना असैसी ने रिप्लाई भी करा भाई उन्होंने का हम नहीं मानते हैं आपको यह टेक्स जमा करना पड़ेगा असैस भाई बोकस डीलर है मान लिया मैंने लेकिन मैंने तो ITC लिया ही नहीं ITC मैंने लिया ही नहीं मैंने तो परचेज गरी है उससे खाली ठीक है ना तो भाई आप मेरे को GST में कैसे लाइवल कर सकते हो केस कुछ ऐसा है एक व्यक्ति है भाई साब उन्होंने एक जुलाई 17 से 21 मार्च 2003 तक कंपोजिशन डीलर में रजिस्टर हुए थे और उन्होंने रोहित कोल ट्रेडर से कोल परचेज गिया था ठीक है उस पे CGST SGST और जो कंपनसेशन से होता है उसकी पेमेंट करी थी सेक्शन 74 में एक नोटिस आगिया इनके पास और कहा कि भाई पैनल्टी जमा कर को तीके ना सैसी को लगा यार एक गलत ओर इन्होंने कर दिया है असैसी ने रेक्टिफिकेशन की डिमांड करी उन्होंने का कोई रेक्टिफाई नहीं करेंगे बिल्कुल सभी ओर है तीके ना और मैज एकी बात देखो रोहित कोल टेडर जिसे ये कह रहे हैं कि बोकस डिल करके कह देता है कि इसकी तो कोई लाइबलीटी नहीं है बैक डेट से कैंसील हो गया और जब यह जिस्ट में रिजिस्टर ही नहीं है बैक डेट से कैंसील हो गया तो इससे क्या ले यह तो विचारा मासूम है अरे यह तो वही बात हो गई ये तो वही बात हो गई कि तुमने किसी को पकड़ लिया ठीक है चोर को पकड़ लिया किसी को पकड़ लिया और उसके बाद कह रहे हो मासू में भाई काय का मासू में अगर उसने अपनी GSTR 1 भरदी 3 भी भरदी या 1 भरदी 3 भी नहीं भरी तो तुमने उसे पकड़ा क्यों न तो आई टीज ने लिए वो टेक्स कहा से दे क्योंकि तुम इससे परचेज घ्रायमाल आप बताओ कमेंट बोक्स में लिखके गलत है या नहीं तो बाइसा यह चीज हो गई तो असेसी क्या करता असेसी नहीं नहीं मिला कुछ नहीं मिला काई की पेनल्टी दू ठीक है प्रादी तो पकड़नी पारे अब क्यों नहीं पता हमें नहीं पता कि निकल जाते हैं कि उनका रेजिस्टेशन को पकड़े जा रहे और इस बार तो हदिगर्दी रिसीवर ने आई टीसी ने लिया तब भी पकड़ लिया यह कहते हुए कि जो रिसीवर ने परचेज दिखाई थी वो सारी की सारी बोकत है अरे अगर सारी परचेज बोकत है तो इंकम टेक्स वाले पकड़ते जिएस्टे में तो सेक्शन सेवंटी फॉर लगाने से पहले देखो के तो सही इसने टैक्स की चोरी करी कैसे है अब यहां पर हुआ अब यहां पर जब विक्ती टीक है अपना हाई कोट में गया हाँ हाँ हाई कोट ने बहुत अच्छा डिसीजिजन दिया हाइक को यह साबित करें जिस व्यक्ति ने आई टीसी लिया है वह साबित करें कि रोहित कोल ट्रेडर सप्लाइर ने ठीवी में टैक्स पे कर दिया है अरे यह भगवान है कोई इसे कैसे पता चलेगा उसकी ठीवी और उसकी जीस्ट यारवन जीस्ट के पोर्टल पर है और जब वह जी सब यह order जो आपने करा यह बिलकुल विकार है ठीक है न आपको इस तरह का पैनलटी का order नहीं करना चाहिए था और इस order इस case को वापिस भेज दिया अब इस कहानी से हमें क्या सिक्सा मिलती है, इस जज्मेंट से हमें क्या सिक्सा मिलती है, इस जज्मेंट को आप अपने favor में यूज कर सकते हैं, कि भई अगर section 74 में कोई वक्ति भाग गया, कोई कुछ हो गया, थीक है न और उसकी 3B और 1 फाइल है, वो रखी है, तो हमनी है भ हमने तो ना हमने तो जो सप्लायर का रिजिश्टेशन बेक डेट ने चैंसिल कर सकी लाइवलिछ ने वह तो भाइजद वरी हो गया किर सक्राइब है कैसे हो गया कियो कमेंड स्नेट लिख कर स petty चैशी सबाद का उसका फोन नंबर चालू है आप ने उसका रजिस्टेशन कैंसिल कर कैसे दिया विना रिकवरी के और आप हमें लिखके दो ना नोटिस में कि इस से रिकवरी नहीं हो पाई और इस से रिकवरी क्यों नहीं हो पाई यह भी तो माँ तो cud बहुत अच्छी जैजमेंट है अगर किसी को की कौपी चाहिए तो आप हमारे ठीक है ना आप हमारे ट Mitte सकते हमारी टीम को WhatsApp कर सकते हैं उनसे ले सकते हैं इस जैज्मेंट को पूरा इनिलाइजि़्स करेंगे मैगजीन के अंदर तो अगर किसी ने मैगजीन नहीं लिये तो भाई सब मैगजीन सब्सक्राइब करा लो एक्सपायर और रखे तो रिनू करा लो ठीक है ना जी और हाँ हमारी GSTR 99C की किताब और GSTR 3B की किताब जो हमारी रिटन्स की किताब है वो कैसी लगी मुझे कमेंट बोक्स में लिखकर बताओ और अगर उसकी कोपी चाहिए आपको हमारी किताब होगी तो आप हमारे नंबर पे वाटसप कर दो एक पेमेंट कर देना उसके बाद आपको वो कोपी मिल जाएगी तो इस तरह की जजमेंट अगर आपको पढ़नी है समझनी है तो आप हमारा एप डाउनलोड गर सकते हैं उसके अंदर फुल कोर से दिवाली का डिसकाउंट चला है फटावट से जाकर ले लेना इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ थैंक्यों फॉर वाचिंग